हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि शिवलिंग पर क्या चढ़ाने से क्या प्राप्ति होती है। तो सभी बोले ओम नमः शिवाय। वैसे तो भगवान शिव पूरे श्रद्धा भाव से जल चढ़ाने से ही प्रसन्न हो जाते हैं, लेकिन दोस्तों शिवलिंग पर अलग अलग वस्तु चढ़ाने से व्यक्ति को भिन्न भिन्न लाभ प्राप्त होते हैं। आइए जानते हैं किन चीज़ों को चढ़ाने से क्या लाभ मिलता है। पहला आता है दूध। शिवलिंग पर दूध चढ़ाने से आरोग्य की प्राप्ति होती है, वहीं तिल चढ़ाने से रोगों से मुक्ति मिलती है। शिवलिंग पर घी चढ़ाने से तेज की प्राप्ति होती है, वहीं अगर शिवलिंग पर दही चढ़ाया जाता है तो इससे आपके जीवन में उल्लास बना रहता है। आइए जानते हैं आगे। शिवलिंग पर इत्र अर्पित करने से धर्म की प्राप्ति होती है, वहीं शिवलिंग पर सुगंधित तेल चढ़ाया जाए तो व्यक्ति को धन धान्य की प्राप्ति होती है और भौतिक सुख को की प्राप्ति होती है। केसर, शिवलिंग पर केसर अर्पित करने से वैवाहिक जीवन में खुशियां बनी रहती हैं दोस्तों। और चंदन, शिवलिंग पर चंदन चढ़ाने से व्यक्ति के मान सम्मान में वृद्धि होती है। भांग, शिवलिंग पर भांग चढ़ाने से बुराइयों से मुक्ति मिलती है और बेलपत्र चढ़ाने से शिवलिंग पर व्यक्ति के जीवन में सभी संकट दूर होते हैं। आंवले का रस लंबी उम्र का वरदान प्राप्त होता है। शहद चढ़ाने से सौंदर्य और लोकप्रियता मिलती है। गेहूं और धतूरा चढ़ाने का भी संयोग है, संतान सुख की प्राप्ति होती है। और दोस्तों शक्कर चढ़ाने से ऐश्वर्य और समृद्धि, वहीं गन्ने का रस और चावल चढ़ाने से भी व्यक्ति के जीवन में समृद्धि बनी रहती है। सरसों का तेल चढ़ाने से दुश्मन शांत होते हैं, वह दुश्मनों से छुटकारा मिलता है। वहीं हरी मूंग चढ़ा देने से काम में कामयाबी मिलती है और चने की दाल चढ़ाने से शादी का संयोग जल्दी बनता है। जिसकी शादियां नहीं हो रही है उसकी शादी हो जाती है और रिश्ते जिनकी शादी हो चुकी है रिश्ते मधुर बनते हैं। और उड़द की दाल 400 ग्राम चढ़ाने से धन में वृद्धि होती है और लाल मसूर चढ़ाने से कर्ज से मुक्ति मिलती है।
हाँ तो दोस्तों, ये था आज का टिप्स। उम्मीद है आपको ये बहुत ही पसंद आया होगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए कृपया हमारे चैनल को लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि हमारी वीडियो टाइम पर आपके पास पहुंच सके। Thank you for watching.